excel की पांच कमाल की टिप्स एंड ट्रिक्स इस वीडियो में दोस्तों मैंने आपके साथ शेयर की हैं जो आपके बहुत काम आ सकती हैं। इस ट्रेनिंग फाइल को आप डाउनलोड कर सकते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है और मेरे साथ excel की इन इंटरेस्टिंग टिप्स एंड ट्रिक्स को प्रैक्टिस कर सकते हो। फटाफट वीडियो शुरू करते हैं, बस वीडियो को लाइक करो, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं हूं दीपक, आपका दोस्त। लेट्स बिगिन। पहली ट्रिक आपके सामने है। ये सारी ट्रिक बहुत काम की हैं दोस्तों। इनमें से तीन चार ट्रिक ऐसी हैं जो इंटरव्यू में बहुत ज़्यादा पूछी गई हैं, तो ध्यान से एक एक टिप्स को आप देखिए। मैंने क्या किया, ये टेक्स्ट किया सिलेक्ट और यहाँ से फॉन्ट साइज़ कम किया। अब आप देखिए यहाँ पे मिनिमम फॉन्ट साइज़ कितना एट है, इससे ज़्यादा कम हम नहीं कर सकते। अब इंटरव्यू में ये सवाल पूछा गया कि excel में मिनिमम फॉन्ट साइज़ कितना होता है। बहुत सारे लोगों ने इसका गलत जवाब दिया कि एट होता है, एट नहीं होता। देखिए यहाँ से मैंने क्या किया, फ़ॉन्ट डायलॉग बॉक्स ओपन कर लिया और यहाँ पे देखिए साइज़ आप देख सकते हो, यहाँ पे भी मिनिमम फ़ॉन्ट साइज़ जो है एट दिखा रखा है और मैक्सिमम कितना है सेवेंटी टू है। बट हम इससे भी कम कर सकते हैं, एट से कम कर सकते हैं, सेवेंटी टू से ज़्यादा कर सकते हैं। उसके लिए क्या करना होगा, आपको यहाँ पे ऊपर बॉक्स में आना होगा और यहाँ पे टाइप करना होगा वन टू थ्री फोर, जितना भी फ़ॉन्ट साइज़ आपको सेट करना है। तो मान लीजिए मैंने फाइव लिखा और ओके कर दिया, तो ये इसका फ़ॉन्ट साइज़ देखिए फाइव हो गया है। तो अब आपको क्या करना है, अगर दोबारा ये सवाल पूछा जाए तो मिनिमम फ़ॉन्ट साइज़ वन बताना है। ये बेसिक सी चीज़ है, बट बेसिक चीज़ों में ही तो लोग फंस जाते हैं, तो ये आपको पता होना चाहिए। अगली ट्रिक की हम बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने ये चार्ट बना रखा है और ये चार्ट हमने बिना किसी चार्ट के ऑप्शन के बनाया है, मैनुअल चार्ट बनाया है। आपसे इंटरव्यू में सवाल पूछा गया कि यहाँ पे स्टूडेंट के नेम है, यहाँ पे मार्क्स हैं और इन मार्क्स का यहाँ पे बार चार्ट बना के देना है और उसके लिए आपको चार्ट का कोई यूज़ नहीं करना है, मैनुअली चार्ट बनाना है। अपना लॉजिक बिल्ड करो और चार्ट बनाओ, चार्ट के किसी भी ऑप्शन का कोई यूज़ नहीं करना है। इंटरव्यू में ये सवाल पूछा गया है, देखिए कैसे करेंगे। यहाँ पे मैंने क्या किया, एक फॉर्मूला लगाया, रिपीट, रिपीट का ये फॉर्मूला लगाया और यहाँ पे डबल कोट्स में मैंने ये वाला साइन लगा दिया, डबल कोट्स बंद, कॉमा लगा के ये सेल कर देंगे सिलेक्ट, एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पे देखिए क्या होगा। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, इस तरह से ये साइन आ जाएगा। आपको क्या करना है, यहाँ से इसको पकड़ के ड्रैग एंड ड्रॉप कर देना है। यहाँ सभी में ये देखिए इस तरह से ये साइन फिल हो गया है। अब आपको ये रेंज सेलेक्ट करके रखनी है और होम टैब पे जाना है, यहाँ से कोई भी एक फ़ॉन्ट सेलेक्ट करना है, मतलब कौन सा फ़ॉन्ट सेलेक्ट करना मैं आपको बता देता हूँ। आपको यहाँ पे नीचे जाना है और यहाँ पे एक फ़ॉन्ट होगा ये वाला, ठीक है। ये फ़ॉन्ट आप सेलेक्ट कर सकते हो या फिर इसमें नीचे एक फ़ॉन्ट और है, आ, ये रहा, ठीक है, ये वाला फॉन्ट आप सेलेक्ट कर सकते हो। मैंने इस पर क्लिक कर दिया। ये दो तीन फॉन्ट हैं जिनसे ये जो सिंबल है वो चार्ट के फॉर्मेट में दिखेगा, तो इनमें से कोई भी आपको एक फॉन्ट सेलेक्ट कर लेना है। अब देखिए ये एक चार्ट के फॉर्मेट में आपको दिखाई दे रहा है, इसको आप फॉर्मेट कर सकते हो। फॉर्मेट मतलब कलर दे सकते हो। मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ से कोई भी कलर दे दिया क्योंकि ये एक टेक्स्ट है, ठीक है, तो मैंने ये कलर दे दिया। अब यहाँ पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग भी आप आसानी से लगा सकते हो। अब दूसरा सवाल ये पूछा गया कि यहाँ पे आपको करना क्या है, जो मार्क्स 80 से ज़्यादा हैं वहाँ पे ग्रीन कलर आए, जो 40 से कम है वहाँ पे रेड कलर आए। तो फॉर्मेटिंग कैसे लगाएंगे? सिंपल आपको सेलेक्ट करना है, होम टैब पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग में जाना है और यहाँ पे आपको जाना है न्यू रूल में, यूज ए फार्मूला, और यहाँ बॉक्स में क्लिक करके हमें लगाना है सिंपल सा फार्मूला। फार्मूला क्या होगा, इक्वल दिस सेल. यहाँ हम क्या करेंगे, रो नंबर से आगे का जो डॉलर है वो हटा देंगे और यहाँ पे कंडीशन क्या होगी कि ग्रेटर देन इक्वल 80। अगर इस सेल में जो मार्क्स हैं वो 80 या 80 से ज़्यादा हैं तो फॉर्मेट पे जाके और फॉन्ट पे जाके यहाँ फॉन्ट का कलर हम कर देंगे ग्रीन। फॉन्ट कलर ग्रीन करना है, फिल कलर ग्रीन नहीं करना है, फॉन्ट कलर ग्रीन करना है। ओके कर दिया, ओके कर दिया तो देखिए यहाँ पे ग्रीन कलर लग गया जहाँ पे भी 80 से ज़्यादा मार्क्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, 40 से कम वाले रेड करने हैं, तो फिर से condition formatting, new rule, use a formula, यहाँ पे फॉर्मूला हम लगा देंगे इक्वल दिस सेल. अब यहाँ पे वही काम हम करेंगे, रो नंबर से पहले का डॉलर हटा देंगे। अगर यहाँ पे जो है मार्क्स लेस देन है कितने से, 40 से, तो मैंने यहाँ पे कंडीशन लगा दी लेस देन 40। फॉर्मेट पे जाके यहाँ से फॉन्ट कलर हम कर देंगे रेड, रेड कर दिया, ओके कर दिया, ओके कर दिया। तो ये देखिए ये चार्ट बन गया और कंडीशनल फॉर्मेटिंग भी हमने यहाँ पे लगा दिया। तो इंटरव्यू में ये सवाल पूछा गया है, ठीक है। यहाँ से वैल्यू चेंज करोगे तो ये अपडेट हो जाएगा, यहाँ पे वैल्यू आप चेंज करोगे तो ये देखिए ये ऑटोमेटिक उसी तरह से काम करेगा। समझ आ गया। इसके बाद चलते हैं अगली ट्रिक पे, ट्रिक नंबर 3। यहाँ पे देखिए मेरे पास ये डेटा है और यहाँ पे मैंने एवरी थर्ड रो हाईलाइट करा रखी है। यहाँ पे देखिए तीसरी रो है हाईलाइट है, ये तीसरी रो हाईलाइट है, ये तीसरी रो हाईलाइट है, तो ये मैंने हाईलाइट कर रखा है। अब एक चीज़ आपने देखी होगी, अगर आप डाटा को मान लीजिए मैंने ये डाटा सेलेक्ट किया, कंट्रोल टी प्रेस किया और माई टेबल एज हेडर पे टिक लगा के ओके कर दिया, तो ये टेबल फॉर्मेट में आ गया। बट यहाँ पे देखिए एवरी सेकेंड रो हाईलाइट है, ठीक है। ये देखिए पहली रो हाईलाइट, फिर तीसरी, फिर पांचवी, सातवीं, इस तरह से यहाँ पे रो हाईलाइट है। बट अगर हमें ऐसे नहीं करना, हमें तीसरी रो, हर तीसरी रो, हर पांचवी रो, हर दसवीं रो हाईलाइट करानी है, तो वो हम कैसे कराएंगे? तो हम कैसे कराएंगे ये देखिए, यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ। एक सिंपल सा फॉर्मूला मैं यहाँ पे लगाता हूँ, इक्वल Row, bracket open close, enter press कर दिया। तो ये फॉर्मूला क्या करता है, जिस सेल में आपने ये फॉर्मूला लगाया है ना, उस सेल का जो रो नंबर है वो आपको देगा। यहाँ पे तीन आ गया, इसको पकड़ के ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो देखिए चार पाँच छः इस तरह से रो नंबर हमारे पास आ गए हैं। अब यहाँ पे हम करेंगे डबल क्लिक, मॉड का फॉर्मूला लगाएंगे, ब्रैकेट ओपन करेंगे। मॉड के फॉर्मूले में हम क्या करेंगे, ये जो रो है, रो जो भी रो नंबर दे रहा है उसको हम डिवाइड करेंगे कितने से। आपको अगर हर तीसरी रो हाईलाइट करानी है तो यहाँ पे तीन लिखोगे, हर चौथी रो हाईलाइट करानी है तो चार लिखोगे, पांचवी रो हाईलाइट करानी है तो पाँच, दसवीं रो हाईलाइट करनी है तो दस। तो जो रो आपको हाईलाइट करानी है वो नंबर आप यहाँ पे टाइप कर दीजिए। मान लीजिए मुझे एवरी थर्ड रो हाईलाइट करानी है तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, थ्री, ठीक है, ब्रैकेट बंद कर दी, एंटर प्रेस किया तो यहाँ पे आ गया जीरो, और इसको पकड़ के हम ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो देखिए यहाँ पे zero one two zero one two zero one two इस तरह से नंबर आ जाएंगे। अब आप ये देख लीजिए कि आपको कौन सी रो हाईलाइट करानी है, जीरो वाली करानी है, वन वाली करानी है, टू वाली करानी है, कौन सी करानी है वो आपको देखना है। अब मान लीजिए मुझे करानी है टू वाली हाईलाइट करानी है, तो यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे और यहाँ लास्ट में जाके इक्वल टू लिख देंगे, इक्वल टू, बस एंटर प्रेस कर देंगे तो ये ट्रू फॉल्स में कन्वर्ट हो जाएगा। जहाँ पे वैल्यू टू होगी वहाँ पे ट्रू आ जाएगा, अदरवाइज फॉल्स। ये देखिए ये हो गया काम। अब यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे, ये पूरा फॉर्मूला कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल सी। मुझे यहाँ पे ये अप्लाई करना है तो ये वैल्यू हम कर लेंगे सिलेक्ट, मतलब ये रेंज हम कर लेंगे सिलेक्ट। होम टैब पे कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे जाएंगे, न्यू रूल पे जाएंगे, यूज ए फॉर्मूला पे जाएंगे, यहाँ पे फॉर्मूला कर देंगे पेस्ट, और बस फॉर्मेट पे जाके यहाँ पे फिल पे जाके कोई भी कलर हम सेट कर देंगे। मैंने ये वाला कर दिया है, ओके कर दिया, ओके कर दिया, तो देखिए यहाँ पे एवरी थर्ड रो हाईलाइट हो गई है। अगर आपको यहाँ पे तीन की जगह चौथी रो हाईलाइट करनी है तो बस आपको क्या करना होगा, यहाँ पे आपको थ्री की जगह फोर टाइप कर देना होगा, फोर, ठीक है। फोर टाइप करोगे तो यहाँ पे मैंने ये देखिए एवरी फोर्थ रो हाईलाइट हो जाएगी। तीन के बाद ये चौथी रो आ गई, ये तीन के बाद चौथी रो आ गई, तो जहाँ जहाँ पे ट्रू होगा वहाँ वहाँ पे ये जो है हाईलाइट हो जाएगी रो। मैं करके आपको दिखाता हूँ। मैंने ये फॉर्मूला कॉपी कर लिया, कंट्रोल सी, और यहाँ से ये रेंज कर ली सिलेक्ट, ये रेंज कर ली select, condition formatting, manage rule, double click करके इसको एडिट कर देते हैं, यहाँ पे फॉर्मूला पेस्ट कर देते हैं, ओके कर देते हैं, ओके कर देते हैं, तो ये देखिए एवरी फोर्थ रो हाईलाइट हो गई है, ठीक है। इस तरह से आप जो है अपने डाटा में अल्टरनेट रोज़ को हाईलाइट कर सकते हो, जो भी है सेकंड थर्ड फोर्थ फिफ्थ जो भी है। इसके बाद अगली ट्रिक की हम बात करते हैं। ये देखिए मेरे पास ये डाटा है, यहाँ पे सेलर के नेम लिखे हुए हैं और यहाँ पे एक ही सेल में उनके प्रोडक्ट लिखे हुए हैं, mouse comma keyboard, printer comma scanner comma mouse, इस तरह से लिखे हुए हैं। हमें इस डाटा को इस तरह से अरेंज करना है, एक ही सेल में वैल्यूज लिखी हुई हैं, उनको इस तरह से हमें अलग-अलग करना है। तो हम कैसे करेंगे, इसके लिए हमें क्या करना होगा, देखिए ये एक ही सेल में वैल्यूज लिखी हुई हैं, mouse comma keyboard, printer comma scanner comma mouse, है ना। इनको हम करेंगे सिलेक्ट डेटा टैब पे जाएंगे, यहाँ पे टेक्स्ट टू कॉलम का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद डेलिमिटेड पे क्लिक करके नेक्स्ट करेंगे, यहाँ कॉमा पे क्लिक करके फिनिश कर देंगे। तो ये जो वैल्यूज़ थी वो अलग-अलग सेल्स में चली गई हैं, ये देखिए, है ना। अब क्या करेंगे, ये डाटा करेंगे सिलेक्ट, कंट्रोल सी से कॉपी कर लेंगे। मान लीजिए आपको ये कहाँ पे, आपको ये अलग सीट पे पेस्ट करना है तो अलग सीट पे जाके यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे, पेस्ट स्पेशल पे जाएंगे, ट्रांसपोज पे क्लिक करके ओके कर देंगे। तो ये देखिए डेटा उसी तरह से अरेंज हो गया जैसे हमें चाहिए था। सेलेक्ट करके बॉर्डर लगा लीजिए, होम टैब पे जाके ऑल बॉर्डर हो गया ना। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए, यहाँ पे माउस तो ठीक है, ऊपर वाले जो नेम है वो तो ठीक आई हैं, बट नीचे वाले जो है उनके सामने स्पेस है, उनके सामने यहाँ पे ब्लैंक स्पेस दे रखा है, ये रहा, ठीक है। अब ये स्पेस कैसे हम हटाएंगे, आपको क्या करना है, ये सारा डाटा करना है सिलेक्ट, कंट्रोल एच प्रेस करना है रिप्लेस के लिए, यहाँ फाइंड what में एक स्पेस दबा देना है, रिप्लेस विद में कुछ नहीं करना है, रिप्लेस ऑल पे क्लिक कर देना है। तो देखिए यहाँ से सारे स्पेस हट गए और आपका डाटा हो गया क्लीन। समझ आ गया। इसके बाद चलते हैं अगली ट्रिक पे। यहाँ पे हमारे पास वही डाटा है बट उल्टा है। हमारे पास डाटा इस तरह से दे रखा है, सेलर वन यहाँ पे इसके प्रोडक्ट, सेलर टू यहाँ पे इसके प्रोडक्ट, सेलर थ्री यहाँ पे इसके प्रोडक्ट। अब ये हमें इस तरह से अरेंज करना है, तो कैसे करेंगे, ये भी इंटरव्यू में पूछा गया है। दोस्तों इंटरव्यू में इसी तरह के उल्टे सीधे सवाल पूछे जाते हैं ताकि वो जान पाए कि क्या आप लॉजिक बिल्ड कर सकते हो, लॉजिक बिल्ड कर सकते हो, सोच सकते हो कि क्या प्रॉब्लम है और उसका सॉल्यूशन आप कैसे निकालोगे, कोई ऑप्शन है तो उससे कैसे निकालोगे, कोई फॉर्मूला यूज़ करना है तो कैसे करोगे, तो वो सारी चीज़ें आपकी टेस्ट की जाती हैं। अब देखिए ये काम हम कैसे करेंगे, तो पहले तो हम हेडिंग्स को कॉपी करेंगे, यहाँ पे हम क्या करेंगे, इनको पेस्ट स्पेशल पे जाके ट्रांसपोज करके पेस्ट कर देंगे, ये आ गई। यहाँ पे एक फॉर्मूला होता है सिंपल सा, equal array to text, array to text, ये एक फॉर्मूला होता है। बस इसमें आपको क्या करना है, ये वैल्यूज सेलेक्ट कर देनी है, एंटर प्रेस कर देना है। ये देखिए वैल्यूज ऑटोमेटिक कॉमा से सेपरेटेड होके आ गई हैं। इक्वल एरे टू टेक्स्ट, और इसमें मैंने ये वैल्यू सेलेक्ट कर दी, एंटर प्रेस कर दिया, इक्वल एरे टू टेक्स्ट, और इसमें ये वैल्यूज़ मैंने सेलेक्ट कर दी, एंटर प्रेस कर दिया। तो ये देखिए सारी वैल्यूज़ कॉमा लगा लगा के एक ही सेल में आ गई हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये सारी टिप्स एंड ट्रिक्स आपको जरूर पसंद आई होंगी। पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक शेयर करके जरूर जाना, कमेंट करके बताना कैसा लगा। मिलता हूँ अगले वीडियो में। थैंक यू दोस्तों, हैव अ नाइस डे, जय हिंद, वंदे मातरम, टेक केयर।